अखिल भारतिय बावरी समाज कल्यान समीती की हुई दिपांजली पेलसंस में चिंतन सिवीर का आयोजन किया इस मौके पर मुख्यातीती के रूप में केंद्रिया धक्ष गौर्ड चंद्र बावरी मौजूद थे इस मौके पर गौर्ड चंद्र बावरी ने कहा कि आज हम लोग चिंतन सिवीर का आयोजन किये हैं तथा समाज को कैसे आगे बढ़ाना है इस पर हम विचार भी मर्स कर रहे हैं समाज की ओर से तथाकतित जिलात धक्ष बने हुए हैं जिसका समाज से कोई लेना देना नहीं है जिस पर हम लोग कारवाई करेंगे इस मौके पर समाज की ओर से गौर्ड चंद्र बावरी को सौल लड़ा कर एवं गुलदस्ता देकर सम्मानित किया गया साथ ही इस मौके पर समाज में उत्किर्ष युगदान करने वाले कई लोगों को भी सम्मानित किया गया इस मौके पर मुखे रूप से संचालन करता दीपक बावरी, स्रीमंद बावरी, बालेश्वर बावरी, युधिस्टिर बावरी, अनिल गौतम बावरी, कोड़ा बावरी के अलावे काविस सम्मानित का काईच का मुरा है जिसके लिए आप आए हुए है कि आज फूकार जिला में अखिल बावरी समाज के लिन्सभी का जिंतन सिबीर गिया जा रहा है समाज के दरब से और इसका मुकद्रेश है कि समाज को मजबूत करना है समाज को तेज़ गती देना है और खूकार जिला में कुछ DIOनिमेर्ताचे चल रहा है जीसे कि कुछ लोग अपने आपको अपने सही जिला अदर्गोसिश करती है जिसका जो है हम खन्नन करते हैं चुकि आज के दिन में बोकारो जिला में अखिल भारतिय बारोई समाज करिलान समिति का कोई भी जिला अदर्ग्स नहीं है इसलिए वैसे लोग को मैं चेताता हूँ कि वो गलत तरीके से बेनर को इस्तिमाल न करे और समाज को दिरभर्वित नहीं करे अन्यता बाज धोकर कानूनन कारवाई किया जाएगा उन पर तो अभी तेखने मिला कि कितने समाज जिला धज बने हुए हैं बहुत अखिल भारते बावरी समाज करे लान समिति का तो तिन आदमें बताएं वहाँ दिखाय नहीं दे रहे हैं वो लोग सारे लोग को हम यहां सही करते हैं वो सारे लोग निरस्थ हैं और कोई भी आज के दिन में जिला धज नहीं है अब हम लोग इस चिंतन सिबीर में तै करेंगे और जिला धज का नियुक्त करेंगे वही जिला धज अखिल भारते बावरी समाज का लान समिति का एक समाज आपका है अखिल भारतिय बावरी समाज कल्यान समीति के बेनर से अगर बोकार जीला का कोई धक्ष अपने आपको कहता है तो गलत है उसका हम बिरोध करते हैं और उसको सचेट करते हैं कि वो इस बेनर को इस्तिमाल न करें अन्य था बाइद होकर हम कानून का सहारा और उनको भुगतना पड़ेगा